एक खास पार्टी को टार्जिट करें परसासन क्यों पार्टी आपको टार्जिट करेंगा परसासन तो अपना काम कर रहा है अरे तो यह पर जाके उनसे न पूचेगा जो हमलावर है कि क्यों हमलावर आमरे पार्टी को कर रहे हो केंदर सरकार को आप का नितरी तो आप कर रहे तो किंदर संकार के नित्री तु कर रहे हैं तो आखरोज किसके विरुदों का शासन अपना काम कर रही है और अगर यही उनका तर्क है तो उत्तर प्रदेश में, हर्याना में, मद्ध प्रदेश में इन राज्यों में क्यों नहीं गोली चलवा रहे हैं भाजबा नितीश के गडबंदन को लेकर अब काफी चर्चा होने लगी है तो ऐसे में चर्चा ये है कि भारतिये जनता पार्टी और मुक्यमंत्री नितीश कुमार के बीच जो गडबंदन है ये कब तक चलेगा और इस गडबंदन के लिए कौन से वो लोग है जिने अधिकर किया गया है तो अब इसका जबाब में साफ तोर पर समझे तो जो निकल कर सामने आड़ा है उसमें असपश्ट है कि जदियु के राष्टिया अध्यक से लालन सिंग के नित्रित में इस्थीतिया अब असपश्ट होने लगी है आर्सीपी के किनाड़े के बाद कहीं सिरित लोग हैं वह वही है ललन सिंग ने साफ तोर पे उपेंद्र कुस्वाहा पर बयान देते हुए और मांसिक इस्थिति उनकी खड़ाब बता दी है अब तस्वीरे देखिए ललन सिंग इस वीडियो के माध्यम से क्या कुछ कह रहे हैं और कैसे वह असपश्ट कर रहे ह जो भातिय जनता पाटि सासित पर देश है वहां जो छात्रों और नौजवानों में आक्रोष पनपाद है उस आक्रोष का परिनाव में है अब उस आक्रोष के कारप हमको लगता है कि संजय जैस्वादी अपना संतुलन खूगे लें और संतुलन खोने के कारण उन्होंने नुभार आ अनुप लगाया है मैने उनका पाइट सुना हम उन्होंने कहा है कि प्रसासन में दौर ऑ एक खास पार्टी को है अपको भाटो के हम लत की अुग है अरे तो यस तो एंसे पूछेगा जो मलावर कि तो सबाबिक चीज को भी वही समझ पारे हैं इसी से हम इसी कारण का रहे हैं उनका संतुलन को बैठे हो प्रशासन अपना काम कर रही है और अगर यही उनका तर्क है तो उत्तर प्रदेश में, हर्याना में, मद्ध प्रदेश में, इन राज्यों में क्यों नहीं गोली चलवा रहे हैं। अगर पत्रकाईता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता नहीं, तो जौइन बटन दबा दिए।